जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल Dev Vaani में। भक्तों, आपको हमारी कथाएं कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों, आज की कथा है पंडित और चतुर नट नटी तथा राजा। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, महेंद्रगढ़ में राजा सोमदेव राज करते थे। उनके राज्य में गजानन नाम का एक ज्ञानी पंडित रहता था। वह प्रतिदिन भोर होने पर पूजा अर्चना के बाद राजभवन जाता था। वहां राजा के मस्तक पर चंदन का तिलक लगाता और राज्य के ग्रह दशा पर चर्चा करता था। बचपन से राजा सोमदेव की जादू के खेलों में रुचि थी। वे स्वयं भी थोड़ा जादू जानते थे। वह अपने कद को छोटा करके लोटे की नली से बाहर निकल आते थे। यह राजा का प्रिय खेल था। राजा रोज पंडित को यह खेल दिखाते और पंडित राजा की प्रशंसा के पुल बांध देता। महाराज, आप कमाल का जादू जानते हैं। इस तरह का जादू पूरी दुनिया में और कोई नहीं दिखा सकता है। राजा अपनी प्रशंसा सुनकर फूले नहीं समाते और पंडित को रोज दक्षिणा में एक सोने की मोहर देते थे। एक दिन पंडित को हरदेव के लड़के का लगन लेकर दूर के एक गांव जाना था। अगले दिन सवेरे तक लौट पाना संभव नहीं था। वहां से दक्षिणा में अच्छी रकम मिलने वाली थी। पंडित राजा से मिलने वाली सोने की मोहर भी नहीं छोड़ना चाहता था। पंडित ने अपने बेटे लखन को पूरी बात समझाई और अगले दिन राजभवन जाने के लिए कहा। लखन बड़ा खुश था। बार बार मन में दोहरा रहा था कि कल कैसे राजा को तिलक लगाएगा, कैसे राजा की प्रशंसा करेगा। पूरी रात इन्हीं ख्यालों में कट गई। अगले दिन वह पिता के बताए तरीके से धोती कुर्ता पहनकर टोपी लगाकर राजभवन पहुंच गया। राजा रोज की तरह बगीचे में झूले पर बैठे थे। लखन को आते देख पूछा, क्यों गजानन पंडित नहीं आए? नहीं, पिताजी आज दूर गांव गए हैं, इसलिए तिलक लगाने के लिए मुझे भेजा है। लखन ने उत्तर दिया। उसने राजा के मस्तक पर तिलक लगाया और लौटने लगा। राजा ने उसको टोका, अभी कहाँ जाते हो? ठहरो, तुम्हें अपने जादू का कमाल दिखाता हूं। राजा ने हमेशा की तरह अपना कद छोटा किया और पास रखे पानी के लोटे में डुबकी लगाई। फिर नली से बाहर निकल आए।
कहो, छोटे पंडित, रह गए ना दंग? कैसा लगा हमारा जादू? राजा ने गर्वपूर्वक कहा। लखन को अपने पिता की बात याद नहीं रही। उसने राजा की प्रशंसा करने की अपेक्षा कहा, इसमें क्या बड़ी बात है? थोड़ा सीख लेने पर कोई भी कर सकता है। यह उत्तर सुनकर राजा आग बबूला हो गया और गुस्से से बोला, यह बड़ी बात नहीं है तो तुम ऐसा कुछ करके दिखाओ जिससे सब तुम्हारे जादू का लोहा मान ले। नहीं तो तुम्हारे माता पिता सहित पूरे परिवार को कोल्हू में पिसवा दूँगा। राजा का क्रोध देख लखन रोने लगा। वह बगैर दक्षिणा लिए ही घर लौट गया। उसके माता पिता ने जब पूरी बात सुनी तो वे रोते गिड़गिड़ाते राजा के पास अपने पुत्र की भूल के लिए क्षमा मांगने गए। लेकिन राजा पर उसकी विनती का कोई असर नहीं दिखा। राजा ने अपनी बात दोहराई। छह महीने बाद सावन माह की पूर्णमासी के दिन तुम्हारा लड़का कोई अनोखा जादू दिखाएगा, नहीं तो पूरे परिवार को कोल्हू में पिसवा दिया जाएगा। लखन के माता पिता रोते बिलखते घर लौट आए। उसने अपने दुखी माता पिता को ढाढ़स बधाया। आप दोनों धीरज रखिए, मैं जादू सीखूँगा और इस घमंडी राजा को छह महीने के भीतर अनोखा जादू दिखाऊँगा। अगले दिन लखन सवेरा होने से पहले ही जादू सीखने की चाह में घर से निकल पड़ा। रास्ते में वह एक पेड़ के नीचे रुका। पेड़ की छांव में बैठते ही उसको झपकी आ गई। नींद में उसने कुछ गिरने की आवाज़ सुनकर अपनी आँखें खोली। उसने देखा पेड़ से कुछ दूरी पर एक टोकरी रखी थी। पास ही एक बुढ़िया खड़ी थी। इधर उधर से उड़कर सब्ज़ियाँ, कद्दू, टमाटर, लौकी, भिंडी आदि टोकरी में आकर गिर रही थी। वह टोकरी भर गई तो बुढ़िया के बिना छुए ही उसके सिर के ऊपर कुछ ऊंचाई पर जाकर ठहर गई। बुढ़िया उसी तरह टोकरी को लिए वहाँ से चल दी। लखन ने अपनी आँखें मली। वह तुरंत हड़बड़ा कर उठा। उसके मुँह से निकला, जादूगरनी, और वह बुढ़िया के पीछे हो लिया। बुढ़िया थोड़ी दूर जाने के बाद हरे रंग की एक दीवार के पास रुकी। उसने दीवार को हाथ से धकेला और भीतर घुस गई। लखन भी उसके पीछे से घुस गया। भीतर एक और दीवार थी। दीवार पर एक घेरा बना था।
बुढ़िया ने घेरे पर हाथ रखा तो वह एक गुफा में पहुँच गए। बुढ़िया जरा सा रुकी तो टोकरी अपने आप जाकर ज़मीन पर टिक गई। अब बुढ़िया की नज़र लखन पर पड़ी। उसने कड़क कर पूछा, कौन है तू? यहाँ कैसे घुस आया है? लखन ने अपनी पूरी कहानी रोते हुए बुढ़िया को सुनाई। बुढ़िया का मन पिघल गया। उसने लखन को अपने साथ रहने की अनुमति दे दी, लेकिन एक चेतावनी भी दी कि उसकी मर्ज़ी के बगैर वह गुफा से बाहर नहीं जा सकता है। लखन ने यह बात स्वीकार कर ली। बुढ़िया ने पास खड़ी अपनी बेटी सलोनी को भोजन तैयार करने के लिए कहा। तीनों ने भोजन किया और सो गए। धीरे धीरे लखन ने अपनी बातों से बुढ़िया का मन मोह लिया। एक दिन बुढ़िया उसे जादू की विद्या सिखाने के लिए तैयार हो गई। समय बीतते लखन व सलोनी में प्यार पनपने लगा। बुढ़िया को लखन अच्छा लगने लगा था। उसने कोई आपत्ति नहीं की। खुशी से उसने दोनों की शादी करवा दी। लखन को अपने नगर से निकले पाँच महीने बीत गए। अब वह जादू के खेल में पारंगत हो गया था। उसने अपना और सलोनी का नटनटी का भेष बनाया और राजा के पास गया और राजा से कमाल का मरजीवनी का खेल दिखाने की इजाज़त ले ली और समय पर खेल शुरू हो गया। लखन और सलोनी नट नटी के वेश में मैदान में आए। जनता के बीच घेरे में उन्होंने एक चक्कर लगाया। सबने तालियों से उनका स्वागत किया। नट बने लखन ने सूत का एक गोला आकाश की तरफ़ उछाला। आकाश और धरती के बीच धागे का एक पुल बन गया। आकाश में कोलाहल मच गया। उस शोर के भयंकर आवाज़ें धरती पर स्पष्ट सुनाई दे रही थी। नट ने राजा से पूछा, क्या मैं आकाश में जाकर देख आऊँ कि यह युद्ध क्यों हो रहा है? राजा ने इजाज़त दे दी और कहा, दो घड़ी बाद लौट आना। यहाँ सब तुम्हारा मर जीवनी कमाल देखने के लिए बैठे हैं। जी महाराज, नट ने कहा, लेकिन मुझे अपनी पत्नी की चिंता है। वह यहाँ किसी को नहीं जानती है। तुम्हारी पत्नी की रक्षा का जिम्मा हमारा है, राजा ने कहा। राजा की आज्ञा ले नट लटके हुए धागे के सहारे आकाश में चढ़ने लगा। धीरे धीरे वह ज़मीन से दिखाई देना बंद हो गया।
सभी नट के लौटने की प्रतीक्षा में थे। तभी आकाश से किसी शरीर के कटे भाग नीचे गिरने लगे। सबने समझा, युद्ध में किसी ने नट को मार दिया है। नटी विलाप करने लगी। लोगों ने उस कटे शरीर के टुकड़ों को अर्थी पर रखा और अंतिम संस्कार के लिए शमशान में ले गए। नटी भी अपने पति के साथ चिता पर लेट गई। दाह संस्कार के बाद जब सब लोग शमशान से लौटे तो देखा नट धागे को पकड़कर नीचे उतर रहा था। सबकी साँसें थम गईं। राजा के तो होश ही उड़ गए। तुम जीवित हो? राजा के मुँह से निकला। मुझे क्या होना था, मैं तो युद्ध देखने गया था, नट बोला। तुम्हारा कटा शरीर नीचे गिरा था, जिसका दाह संस्कार हम अभी करके आए हैं। तुम्हारी पत्नी भी अपने पति धर्म को पूरा करने के लिए चिता में भस्म हो गई। राजा के एक सेवक ने बताया। क्या कहा? मैं नहीं मरा तो मेरी पत्नी सती कैसे हो सकती है? लगता है राजा का मन मेरी पत्नी पर आ गया है, नट ने क्रोधपूर्वक कहा। नट की बातों से सभी हैरान परेशान थे। किसी के पास कोई उत्तर नहीं था। राजा नट के आगे हाथ जोड़ रहा था। मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारी पत्नी की रक्षा नहीं कर सका। राजा की बात सुनकर नट जोर से हंसने लगा और बोला, राजन, मेरी पत्नी तुम्हारे शयन कक्ष में कैद है, जाकर देख लो। ऐसा नहीं हो सकता, हमने अपनी आँखों से उसे आग की लपटों में समाते देखा है। वहाँ उपस्थित सभी लोग एक साथ बोल उठे, चलो चलकर आप सब अपनी आँखों से देख लो। नट के कहने पर सब राजा के शयन कक्ष की ओर गए। नटी राजा के बिस्तर पर रस्सियों से बंधी पड़ी थी। राजा नटी को वहाँ पाकर घबरा गया और बोला, लेकिन मुझे नहीं मालूम तुम्हारी पत्नी यहाँ कैसे आई। घबराइए नहीं महाराज, यही तो मरजीवनी विद्या का जादू था। सभी ने राहत की सांस ली और हर्षपूर्वक तालियाँ बजाकर नट की प्रशंसा की। राजा ने नट को अपना राजनट नियुक्त किया, उसे बहुत सा इनाम दिया। फिर पूछा, बोलो और क्या चाहिए? तुम्हारे खेल से हम बहुत प्रसन्न हैं। नट ने अपने नकली बाल और दाढ़ी मूछें हटाई, चेहरे पर लगा रंग पोंछा और कहा, राजन, मैं गजानन पंडित का बेटा लखन हूँ। मैंने छह माह में आपकी विशेष जादू दिखाने की शर्त पूरी कर दी है। अब आप मेरे माता पिता को क्षमा कर दें। राजा की आँखें छलछला गईं। उन्होंने लखन को गले से लगाया और बोले, तुम्हारे माता पिता धन्य हैं जिन्हें तुम जैसा पुत्र मिला है। आज से तुम राजनट और तुम्हारे पिता राजपंडित हुए। अब लखन अपने माता पिता व पत्नी के साथ सुखपूर्वक रहने लगा।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।